हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? स्वागत करते हैं आप सभी का Yuvashakti GK Quiz में। तो दोस्तों आज जो है कि बिहार D.El.Ed के लिए स्पेशल जो है कि साइंस का कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हुए हैं जो आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। और देखिए आप सभी को बताना चाहते हैं बिहार D.El.Ed प्रवेश परीक्षा के लिए स्पेशल जो कि फ्रेंड कोर्सेज को लॉन्च कर दिया गया है, जहां आपको कंप्लीट तैयारी करवाया जा रहा है। तो अगर आप सभी कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो फटाफट जाइए, आप सभी एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ज्वाइन कर लीजिएगा आप सभी। तो सबसे पहले यहाँ देख लीजिए, बिहार D.El.Ed प्रवेश परीक्षा 2022 के लिए ये कोर्स को लॉन्च किया गया है जो कि स्पेशल है, ध्यान रखिएगा आप सभी। इसमें आपको संपूर्ण तैयारी के साथ में topic wise classes, handwriting notes आपको दिया जाएगा हर सब्जेक्ट का, प्लस में परीक्षा की तरह ऑनलाइन टेस्ट और ई बुक मिलने वाला है हर सब्जेक्ट का, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो अगर आप सभी एक सीट पक्का करना चाहते हैं, सरकारी कॉलेज में एडमिशन करवाना चाहते हैं ताकि आपका मिनिमम फी में सारा चीज़ कंप्लीट हो जाए, तो फटाफट आप सभी ज्वाइन कीजिए। अगर आप सभी एक सीट पक्का करना चाहते हैं सरकारी कॉलेज में, संपूर्ण तैयारी के साथ में टेस्ट, हैंडराइटिंग नोट्स सारा चीज़ आपको मिलने वाला है ताकि आपका तैयारी बेहतर हो सके। तो फटाफट आप सभी ज्वाइन कीजिए, जाइए आप सभी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा प्ले स्टोर से, अन्यथा लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, कमेंट बॉक्स में भी पिन कर दिया एप्लीकेशन का। तो एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आप सभी मोबाइल नंबर डाल के रजिस्टर कर लीजिएगा, उसके बाद अपना नाम मेंशन कीजिएगा, उसके बाद होम पेज ओपन हो जाएगा। होम पेज ओपन होने के बाद स्टोर के सेक्शन पे क्लिक कीजिएगा, वहां आपको इसी प्रकार से बिहार D.El.Ed परीक्षा 2022 का कोर्सेज मिल जाएगा, उसको ज्वाइन करना है आपको। मिनिमम फी में कंप्लीट आपको तैयारी करवाया जा रहा है फ्रेंड, एक सीट पक्का करने के लिए। तो जाइए आपसे फटाफट ज्वाइन कीजिए कोर्स को। तो चलिए शुरू करते हैं।
फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन ये बन रहे कि मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं बनती है। अगर इन सेट में किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता हो तो अपना आंसर आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। हर क्वेश्चन के लिए आपको फाइव सेकंड का समय दिया जाएगा, इतने समय में अपना आंसर आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। जितने भी क्वेश्चन हैं सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम्स के लिए। चलिए बताएं क्वेश्चन फर्स्ट के लिए राइट आंसर क्या होगा। तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे, दीर्घ अस्थिया में बनती है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, question number two, O F two में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण अवस्था वन प्लस है। तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे सी एल टू ओ प्राप्त होगा, ध्यान रखिएगा आप सभी, ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका का अंग डीएनए रखता है। तो देखिए डीएनए जो रखता है फ्रेंड वो रखता है माइटोकॉन्ड्रिया, याद रखिएगा आप सभी, ऑप्शन नंबर डी राइट आंसर रहेंगे। कोशिका का अंग डीएनए कौन रखता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया रखता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं question number four. Question number four ये बन रहे कि निम्नलिखित में से कौन सबसे अधिक प्रत्यास्थ है। तो देखिए सबसे अधिक जो प्रत्यास्थ होता है फ्रेंड वो होता है स्टील, यानी ऑप्शन नंबर सी को हम सभी टिक कर सकते थे, याद रखिएगा आप सभी, स्टील सबसे अधिक प्रत्यास्थ होता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, मस्तिष्क जिम्मेदार है फ्रेंड।
तो याद रखिएगा आप सभी, मस्तिष्क जो जिम्मेदार है उपयुक्त में से तीनों के लिए, सोचने के लिए, हृदय गति नियंत्रण के लिए, शरीर के संतुलन के लिए, ये सभी के लिए मस्तिष्क जिम्मेदार होता है। यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन के लिए ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, वॉलिस्टिंग पेपर द्वारा स्याही के सोखने में शामिल हैं। तो right answer option number B हो जाएंगे, कोशिकीय अभिक्रिया परिघटना शामिल है इसमें, याद रखिएगा बी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, अवकरण एक ऐसी अभिक्रिया है जिसमें जिसमें इलेक्ट्रॉन का त्याग होता है, ऑक्सीजन का संयोग होता है, विद्युत धनात्मक समूह के अनुपात में वृद्धि होती है। यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है, ध्यान रखिएगा आप सभी। क्वेश्चन को समझ लीजिएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, अधिक ऊंचाई पर मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाएं की संख्या बढ़ जाती है। Option number C correct answer है, ध्यान रखिएगा। अधिक ऊंचाई पर मानव शरीर में लाल रक्त की कणिकाएं की संख्या बढ़ जाती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, मानव शरीर में पैरों की हड्डियां हैं। तो right answer option number B हो जाएंगे, फिबुला एवं टिबिया हड्डियां हैं, याद रखिएगा आप सभी। मानव शरीर में पैरों की हड्डियां जो है फिबुला और टिबिया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं question number ten. Question number ten के लिए राइट आंसर बताएंगे आप सभी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। मानव शरीर में निम्न हार्मोनों में से कौन सारक्त कैल्शियम और फॉस्फेट को विनियमित करता है? तो देखिए ये जो विनियमित करता है पारावटु हार्मोन करता है, यानी ऑप्शन में सी राइट आंसर है, ध्यान रखिएगा आप सभी। कैल्शियम और फॉस्फेट को विनियमित करता है पारावटु हार्मोन। अगला क्वेश्चन है, कक्ष के अंतरिक्ष यान में भारहीनता की अनुभूति का कारण है। तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे, कक्ष में त्वरण बाहरी गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण के बराबर होता है, यानी ऑप्शन में बी राइट आंसर है, ध्यान रखिएगा आप सभी। कक्ष के अंतरिक्ष यान में भारहीनता की अनुभूति का कारण क्या है? तो कक्ष में त्वरण बाहरी गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण के बराबर होता है, ये इसका मुख्य कारण है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, किसी वस्तु का भार उस समय न्यूनतम होता है जब उसे रखा जाता है, जब उसे पृथ्वी के केंद्र पर रखा जाता है, ध्यान रखिएगा। किसी वस्तु का भार उस समय न्यूनतम होता है जब उसे पृथ्वी के केंद्र पर रखा जाता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, विद्युत धनात्मक तत्वों से संयोग करने की प्रक्रिया को कहते हैं।
तो इसे कहा जाता है अवकरण कहा जाता है, ध्यान रखिएगा आप सभी, इसे क्या कहते हैं? अवकरण। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा कोशिका का अंग प्रोटीन संश्लेषण में प्रमुख भूमिका निभाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एवं राइबोसोम निभाता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, साबुन कपड़ों की बेहतर सफाई में क्यों सहायक होता है? तो देखिए ये सहायक जो होता है ये घोल के पृष्ठीय तनन को कम कर देता है। याद रखिएगा आप सभी, क्या करता है ये घोल के पृष्ठीय तनन को कम कर देता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, मानव रक्त में कोलेस्ट्रॉल का समान स्तर है। तो इसका समान स्तर जो होता है वो 140 से 180 mg होता है, यानी ऑप्शन में सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, कौन सा कोशिका का अंग केवल पादप कोशिकाओं में पाया जाता है फ्रेंड? तो देखिए केवल पादप कोशिकाओं में जो पाया जाता है वो पाया जाता है उपयुक्त में से सभी, कोशिका भित्ति, लवक, रिक्तियां पाया जाता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, यदि एक पेंडुलम से दोलन करने वाली घड़ी को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाया जाता तो घड़ी होगी। तो देखिए घड़ी क्या हो जाएगी? सुस्त हो जाएगी, ध्यान रखिएगा। जब एक पेंडुलम से दोलन करने वाली घड़ी को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाया जाए तो घड़ी सुस्त हो जाएगी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, डायनमो इसे परिवर्तित करता है। तो ये परिवर्तित करता है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, यानी बी राइट आंसर है, ध्यान रखिएगा, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, ईईजी का प्रयोग किसकी गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जाता है फ्रेंड? तो देखिए ईईजी का प्रयोग जो किया जाता है किसकी गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जाता है? तो ये किया जाता है दिमाग की गति को गति वृद्धि करने के लिए। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, निम्न में से किस एक की उत्पत्ति यकृत का कार्य है? यूरिया, यूरिया की उत्पत्ति जो फ्रेंड ये यकृत का कार्य है, ऑप्शन में बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, दूध से मक्खन निकालने पर, तो देखिए दूध से मक्खन निकालने पर दूध का घनत्व क्या होता है? बढ़ जाता है, यानी ऑप्शन में ए राइट आंसर है, ध्यान रखिएगा, दूध का घनत्व बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, विद्युत ऋणात्मक तत्वों से संयोग करने की प्रक्रिया को कहते हैं। तो देखिए इसे कहा जाता है ऑक्सीकरण कहा जाता है, यानी ऑप्शन में ए राइट आंसर है। विद्युत ऋणात्मक तत्वों से संयोग करने की प्रक्रिया को ऑक्सीकरण कहते हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, कार्य का मात्रक क्या है फ्रेंड? चलिए बताएंगे आप सभी कार्य का मात्रक क्या है। तो हम सभी कह सकते हैं कार्य का मात्रक जो होता है वो होता है जूल। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, रक्त में प्रति स्कंदक पदार्थ कौन सा है?
तो ये पदार्थ है हेपरिन, यानी ऑप्शन में बी राइट आंसर है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देखिए जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। बताइएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। स्थिर पानी में मिट्टी का तेल डालने पर मच्छर कम हो जाते हैं क्योंकि वह। चलिए बताएंगे, चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे दिए हुए हैं, चार ऑप्शन में आपको अपना आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। तो चलिए आज के इतना ही। आज के सेट में हमसे 25 क्वेश्चन कवर किए हैं जो कि स्पेशल आपको साइंस का दिया गया है। डेली आपसे मेरे साथ में जुड़िए, सारा कंप्लीट करवाएंगे साइंस के पोर्शन को। तो चलिए आज के इतना ही। आज के क्लास कैसा लगा आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आज के क्लास अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो क्लास को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। इसका PDF टेलीग्राम पे दे देंगे तो टेलीग्राम से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। तो चलिए मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम। अपने ध्यान रखिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा आप सभी। जय हिंद।